Sakhi Saheli. सभी सखियों और श्रोताओं को Manjari Verma और नमस्कार।
बुआ का नमस्कार नमस्कार।
बिल्कुल बुआ।
स्वागत है और हमारे सभी श्रोताओं का भी स्वागत है इस पटल पर, इस मंच पर SAKHI Saheli में।
जी।
हम सब जुड़ चुके हैं और फिर सब लोग कहेंगे कि भाई तीन बजाय तो जुड़ ही चुके हैं। ये भी कोई कहने की बात है?
बिल्कुल और जी। <laughs> बुआ लेकिन एक बार मेरी तरफ से आप सभी का स्वागत। काफ़ी समय बाद आपसे मुलाकात हो रही है और देखिए SAKHI Saheli के मंच पर हम क्या क्या विषय लेकर आए हैं ये बता देते हैं।
हम्म हम्म। हम्म।
तो आज हम बात करेंगे घरेलू फेस पैक के बारे में और उसके बाद बात करेंगे चयापचय कैसे बढ़ाएं।
हम्म। और? जी हाँ, ये मेटाबॉलिज्म की बात है, यानी पाचन शक्ति की बात है। इसके बारे में बात करेंगे और कोई दुख ना हो तो भाई बकरी खरीद लो, हमारा तो यही सुझाव है, बकरी खरीद लेना सबसे बढ़िया है।
जी हम आपका इशारा समझ गए। आज कथा सुधा का दिन है और इसमें हम कहानी सुनाएंगे। मुंशी प्रेमचंद की कहानी है, इसका भाग दो हम सुनेंगे आज।
जी।
और बुआ जो रिश्ता होता है पति पत्नी का,
कौन सा रिश्ता? वो रिश्ता रिश्ता होता है?
वो रिश्ता, वो बड़ा प्यारा सा रिश्ता पति पत्नी का, तो इसके बारे में भी देखिए संदेश में भी बहुत सारी चीज़ें लिखी हैं उन्होंने और हम भी कुछ ना कुछ अपनी बातें बताएंगे, बातें करेंगे, किससे करेंगे।
हो हो क्या बात है। हम्म हम्म। बिल्कुल सही बात है, यही तो हम भी कह रहे हैं कि हम लोग बातें करेंगे।
हम्म जी। और देखिए एक लिखते हैं कि शादी एक ऐसा रिश्ता है जिसे दो आत्माओं का मिलन कहा गया है। जहाँ दो आत्माएं मिलकर एक हो जाती हैं वहाँ दो रहते ही नहीं, जहाँ तू और मैं होता ही नहीं, जहाँ सिर्फ हम रहता है। पति पत्नी के रिश्ते की नींव एक दूसरे पर विश्वास करने से टिकी रहती है। जीवन की खुशियों के लिए पति पत्नी के रिश्तों का प्यार, विश्वास और समझदारी के धागों से मजबूत बनता है। वैवाहिक जीवन कहने के लिए तो बड़ा आकर्षक और संपूर्णता से परिपूर्ण जीवन होता है। रिश्ता चाहे कोई भी हो, वो रिश्ता तब तक सफल नहीं हो सकता जब तक उसमें एक दूसरे के लिए सम्मान और इज्जत ना हो। दूसरे शब्दों में कहें तो प्यार की नींव ही सम्मान पर रखी जाती है।
बिल्कुल सही बात है, यही सब कुछ चीज़ें हैं जिनसे कि ये रिश्ता बहुत मजबूत होता है और शाश्वत रहता है।
जी।
पति पत्नी के रिश्ते में सबसे ज़रूरी होता है एक दूसरे से प्यार करना। आप अपने पार्टनर के बाहरी रंग रूप को ध्यान न देते हुए उसके आंतरिक सुंदरता से प्रेम करें। जब आप अपने पार्टनर को बिना किसी स्वार्थ के प्यार करेंगे तभी आपका रिश्ता एक आदर्श रिश्ता बनेगा। पति पत्नी को चाहिए कि वो एक दूसरे की इच्छाओं की हमेशा कद्र करें।
हम्म।
तो भाई ये तो बात है, लेकिन वहीं कुछ लोगों का ये भी कहना है कि पति पत्नी जो हैं वो मतलब वैसे शायद हमारे श्रोता नाराज़ हो जाएंगे, लेकिन कहा यही जाता है कि ये लोग शाश्वत योद्धा होते हैं और एक छत के नीचे रहते हैं और बाकायदा
हम्म।
जी।
युद्ध करते रहते हैं।
अब अब बुआ ज़िंदगी की गाड़ी तो तभी देखिए चलती है कि अ, थोड़ी बहुत तो देखिए प्यार तो हमेशा रहता नहीं है।
कि लड़ाई की जाए? हाँ।
सारी जब घर की ज़िम्मेदारियाँ निभानी होती हैं ना तो पति-पत्नी के बीच में थोड़ी तकरार तो हो ही जाती है।
हाँ, हाँ। <laughs> प्यार कहीं गायब हो जाता है, ये बात तो सही है।
अ, प्यार उस समय तो गायब हो जाता है और जो लिस्ट थमा दी जाती है दैनिक चीज़ों की कि भाई ये लाना है, वो लाना है और फिर स, और इसके लिए करना, उसके लिए करना।
जी। हम्म। जी।
तो नेचुरल सी बात है कि बुआ पति जो है फिर झुंझला जाते हैं कि पत्नी ने एकदम से लिस्ट बता दी।
हम्म।
तो अ, मेरा कहने का मतलब है कि भाई थोड़ा कम कम करके धीरे धीरे करके बताएं, तो थोड़ा थोड़ा सा अ, मतलब दें उनको ये रे- लिस्टों का जो भोजन जिसे कहते हैं।
अच्छा, मतलब थोड़ा-थोड़ा दें, ऐसा? देखो ऐसा नहीं होता है, कुछ हमारे जो साथी होते हैं या मतलब पति जो व्यक्ति होते हैं, पति नाम के जीव होते हैं, अ, कुछ के देखो सबकी अपने अपने आप को देखना पड़ेगा कि आपका जो जीवन साथी है, जीवन संगिनी है या साथी है, पति या पत्नी, दोनों एक दूसरे को देखना पड़ेगा कि उन्हें क्या रुचता है, क्या अच्छा लगता है।
जी। हम्म। हम्म। <laughs> जी।
कुछ लोग कहते हैं भाई एक बार में सारे काम बता दो, लेकिन ये उम्मीद मत करो कि हम सारे एक साथ करेंगे, हम अपने हिसाब से करेंगे।
हम्म।
और कुछ ऐसे हैं कि अरे तो सुबह बताया था ना चाय की पत्ती और शक्कर लाने के लिए, तो शाम को तो याद दिलाना चाहिए था।
हाँ।
तो कुछ ऐसे होते हैं जिन्हें कि भाई आप पूरा मतलब जैसे साल भर पढ़ा दीजिए, लेकिन परीक्षा के समय फिर से रिवाइज़ करवाना पड़ेगा, तो जाते समय फिर याद दिलाना पड़ेगा, या वो अपने हिसाब से करेंगे।
हम्म।
तो ये निर्भर करता है कि आपके जीवन साथी में क्या मतलब उनकी क्या इच्छा है, उनका क्या तरीका है, या हर इंसान का जैसे अपने काम करने का तरीका होता है उसके हिसाब से ही चलना पड़ता है ना।
क्या क्या अच्छा है। जी बुआ, और कई बार ऐसा भी होता है, कई बार याद भी दिलाते हैं तो याद भी नहीं रहता है, तो वो भी चक्कर हो जाता है।
नहीं, ये यही बात है ना, यही तो हम कह रहे हैं कि ये अगर उन्हें नहीं याद रहता है तो फिर आप देखिए कि वो जा रहे हैं तो उन्हें फिर से चेताइए कि देखो ये ये लाना है, या लिख के लिस्ट थमा दीजिए।
हम्म। और आजकल तो व्हाट्सअप कर दीजिए पीछे से, वो भी सही तरीका है ना बुआ।
हाँ, नहीं तो हम तो फ़ोन ही नहीं उठाएंगे ना बाहर जाके।
<laughs> वो भी चक्कर है, मालूम पड़ा व्हाट्सअप भी नहीं देखा तो और दिक्कत।
नहीं तो यही बात तो स्त्री के ऊपर भी तो लागू होती है ना भाई, बहनें भी हैं, बाहर जाती हैं, कभी-कभी उनके श्रीमान जी घर पर होते हैं, प्रतीक्षा कर रहे होते हैं, दो चार चीज़ें लिख देते हैं कि भाई आते समय समोसा ले आना, वहाँ से टिक्की ले आना, वो नहीं देखती हैं बस।
जी। हाँ सही। हम्म। हाँ जी। फिर वही समस्या इधर भी हो जाती है, तो रिश्ते में कुछ ना कुछ चलता ही रहता है।
नहीं नहीं, ये तो देखो रोज़ ये जो रोज़मर्रा वाली जो छोटी-छोटी चीज़ें हैं ना, इनसे रिश्तों में खटास तो नहीं आना चाहिए।
जी।
ये तो छोटे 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 से हाँ फुलझड़ियाँ हैं, फुहार है और इनका अपना मज़ा है।
फुलझड़ियाँ हैं। हम्म।
लेकिन हाँ ये है कि जो मजबूत रिश्ते की बात हो रही है उसके लिए विश्वास एक दूसरे के ऊपर रखना ज़रूरी है, है ना?
जी। और एक लिखते हैं बुआ संदेश में कि रिश्ता पति पत्नी का दाम्पत्य कहलाता है और दाम कहते हैं रस्सी को जो पति को आपस में बांधे रहे।
जी।
ये दाम रूपी रस्सी यहाँ दिखाई देने वाले बांध की नहीं बल्कि आपसी स्नेह की होती है, जिसके वशीभूत होकर ही भगवान भी माँ यशोदा के दृश्यमान रस्सी से ना बंधते हुए भी प्रेम और ममता के स्नेह में दाम से बंध जाते हैं।
हम्म हम्म।
पति पत्नी का दायित्व ऐसे ही स्नेहमय दाम के से जीवन भर बंधे रहने में ही है।
क्या बात है, तो ये गठबंधन वाली बात है, जोड़ वाली बात है। हमारे साथी भी लिख रहे हैं कि इस विषय को आपने प्रथम क्रम दिया है, दाम्पत्य जीवन में भी इस विषय का बड़ा महत्व है। पति पत्नी जो जीवन रथ के दो पहिए हैं, जैसे रथ या कोई अन्य दो पहिया वाहन एक पहिए से नहीं चल सकता, वही बात इस जीवन रथ के लिए भी लागू पड़ती है। इस रिश्ते में विश्वास प्रथम ज़रूरी है।
जैसे बिना पेट्रोल दोपहिया वाहन नहीं चल सकता, वैसे विश्वास रूपी ईंधन के बिना जीवन रथ नहीं चल सकता। एक बात और भी है, सहयोग, एक दूसरे के कार्य में हाथ बटाना आवश्यक है। अगर पति पत्नी दोनों जॉब कर रहे हैं, उनके लिए ये ज़्यादा आवश्यक हो जाता है। अगर एक दूसरे के बीच कुछ विचार भेद हो तो उस पर मिल बैठ कर बीच का रास्ता या समाधान निकाल सकते हैं।
बिल्कुल। और वो आपस के रिश्तों में आदर, सम्मान है, प्रेम है और समर्पण की भावना होना और साथ-साथ ईमानदारी भी होना बहुत ज़रूरत ज़रूरी है और साथ में आप अपना अच्छा चरित्र बनाकर रखें, सँभाल कर रखें।
जी। हम्म।
अ, मतलब हाँ, मुश्किल तो है लेकिन मतलब एक कहने का मतलब ये है कि आप <laughs> जी।
चरित्र बना कर रखें तो बड़ा मुश्किल काम है। बनाना पड़ेगा, है ना?
कहने का मतलब ये है बुआ कि मतलब हर चीज़ में पारदर्शिता होनी चाहिए आपके विचारों में, आपकी बातों में, आपके व्यवहार में जिस जी।
हाँ हाँ। जी। यानी कि एक दूसरे का विश्वास जीतना पड़ेगा और जीतने के लिए वही जैसे तुमने कहा कि पारदर्शिता तभी हो जब रहेगी तो अपने आप भरोसा बना रहेगा।
जी। जी।
मालूम है कि एक विश्वास होता है कि भाई पति बड़े हक से कहे कि हमारी पत्नी हमसे कुछ नहीं छुपाती और ऐसे ही पत्नी भी कह सकती है कि हमारे पति हमसे सारी बात बता देते हैं।
जी, तो बिल्कुल।
तो इस तरह से मज़ा ही अलग होता है ना?
हुँ, तो देखिए अंगना में कैसे फूलों की डाली की तरह से उम, झूमते रहते हैं, घूमते रहते हैं।
हम्म, बिल्कुल सही बात है। <laughs> कहाँ ऐसा कहाँ होता है?
जी।
तकरार भी होती है। हमारे साथी लिख रहे हैं कि पति पत्नी के बीच तकरार रोज़ ही होती रहती है, लेकिन प्यार भी तो वही करते हैं जो तकरार करते हैं।
हाँ।
तो बर्तन भी होते हैं तो आपस में बाजे बिना नहीं रहते। तो दो इंसान बिना बोले बिना झगड़े कैसे रह सकते हैं? प्यार अपनी जगह है और लड़ाई अपनी जगह है।
अपनी जगह।
तो बात बिल्कुल सही है, लेकिन बात यह है कि लड़ाई जो होती है उसमें किस तरह से समझौता कर लिया जाए, कैसे एक रास्ता निकाल लिया जाए और एक सहमति बना ली जाए, है ना?
बिल्कुल। और मुझे लगता है कि जो भी तकरार हुई है तो जब शा एक जन शांत हो, तब अपने मन की बात उनको बताए कि किस वजह से हमारी तकरार हो रही थी।
हम्म। और दोनों ना शांत हुए तो?
तो थोड़ा वक़्त दें।
और भी चाहिए वक्त, और चाहिए वक्त, और दोनों इंतज़ार कर रहे हैं कि वो आए मनाने और वो आए मनाने।
नहीं तो कितना वक़्त देंगे? नहीं, फिर तो फिर तो एक बार और बुआ युद्ध हो जाएगा।
हो जाएगा ना?
हाँ, बिल्कुल।
हाँ, तो बहुत सारी जगह ऐसा होता है कि प्रतीक्षारत रहते हैं दोनों कि भाई गलती उनकी है, वो आए शुरू करें।
जी। हाँ, मैं क्यों बोलूँ हाँ, ये वाली चीज़ हो जाती है तो अब इसमें तो भई एक बार बोलना ही पड़ेगा फिर देखा जाएगा जो भी होगा।
हाँ, फिर? जी। तो यही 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 कौन शुरू करे बताओ?
<laughs> तो पत्नी ज़्यादा शुरू करती है, पति लेकिन पति नहीं शुरू करते हैं ना चक्कर ये है।
क्यों करेगी पत्नी शुरू? यही? बस हमारी बहनें हाँ।
पर मेरा तो विचार है बुआ कि उनकी पसंद को कोई बढ़िया-सा चीज़ बना के सामने रखते जाओ, तो वो खा लेंगे।
बस मतलब पत्नी किचन में चली जाए, रसोई घर में चली जाए।
<laughs> बना के रख दे, क्या करें? तो रुके मतलब तकरार तो होगी नहीं ना, मतलब कुछ ना कुछ मुद्दे छिड़ेंगे तो फिर बात होगी, बहस होगी।
क्या करे मतलब? ओ हो हो भाई मंजरी बिटिया का तो यही कहना है कि मतलब बहनों के लिए है कि अपना ये कमर कसें और रसोई घर में जाएँ और कुछ करें।
हाँ। मतलब कुछ अच्छी चीज़ बना के रख दो सामने। जी। हाँ, मनाना तो पड़ेगा ही ना <laughs> सामने वाले को। वो एक बार म 10 बार मनाएँगे लेकिन जब हम रूठेंगे तो उनको भी मनाना पड़ेगा ना, ये चीज़ होता है।
नहीं देखो हाँ ये वाली बात है कि इसके लिए कहीं ना कहीं दोनों लोगों को मिलकर ये इंतज़ार नहीं करना चाहिए कि झगड़ा हो तब हम कुछ तय करेंगे, बल्कि पहले ये तय कर लें कि अगर ऐसा होगा तो हमें क्या करना होगा, है ना?
जी। हाँ। जी, जी।
तो एक बात तो तय करनी पड़ेगी। हो सकता है कि दोनों का कहीं ना कहीं अहम टकरा रहा हो, क्योंकि आर्थिक रूप से दोनों आत्मनिर्भर हैं अगर, तब ज़ाहिर है कि ऐसे में हमारी बहनें भी कहेंगी कि हम क्यों झुकें या हम क्यों जाएँ पहले या हम रसोई घर में क्यों जाएँ, क्यों ये नहीं जा सकते क्या रसोई घर में, है ना?
जी। हाँ, ये चीज़ हो जाती है।
तो कहीं ना कहीं ऐसा भी होता है, ये व्यवहारिक बात है, इससे हम मुँह नहीं मोड़ सकते।
जी। हाँ, बस मुझे लगता है झुकने की चीज़ नहीं लाना चाहिए, जो एक अहंकार है या स्वाभिमान है, तो उसको मतलब नहीं झुकने शब्द ही हटा दो इस रिश्ते में।
हम्म। हाँ, क्यों अहंकार हटा दो ना पहले।
अहंकार भी हाँ, अहंकार बुआ सही बात है, आपने कहा अहंकार पहले हटा दो।
तो इसके लिए दोनों बराबर से समझें कि कैसे झुक सकते हैं और बल्कि ये कहना चाहिए कि चाहे वो बहन हो हमारे या भाई हो, स्त्री पुरुष जो भी है, पति पत्नी, वो दोनों ये निर्धारित कर लें कि हम खुद कैसे शांत होंगे, हम किसी का इंतज़ार ही नहीं करेंगे।
जी। जी।
वो बता दें कि ठीक है, हम हमें पंद्रह मिनट दे दिया करो, हम उतने में अपने आप शांत हो जाएंगे, है ना।
हुँ।
ऐसे ही हमारी बहनें भी कर सकती हैं। हो सकता है आपको पच्चीस मिनट लगे, हो सकता है आप आधा दिन लें, लेकिन आप खुद निर्धारित कर लें कि आप कैसे खुद ब खुद मान जाएंगे, है ना।
हाँ, ये तरीक जी, ये तरीका तो बहुत ही सही है।
बहुत अच्छा रहेगा।
बहुत अच्छा।
तो ये ज़रूरी है और कहीं ना कहीं तो होता ही है कि शुरुआत जो करता है तो वो मान ले कि जो किसी भी वजह से अगर हम बाहर से आए या हमारे भाई बाहर से आए, तो अगर आपको लगता है कि आपके पति बाहर से आए, कुछ नाराज़ होके परेशान होके, तो उस समय आप शांत रह जाएं और अगर वो अगर आप कभी नाराज़ हैं तो आपके पति शांत रह जाएं। तो ये हम लोगों इसमें तय कर सकते हैं। और इसमें सुधा मूर्ति जी की बात बहुत अच्छी याद आती है कि वो एक और शून्य वाला मामला अच्छा है कि एक अगर एक्टिव है तो दूसरा शून्य हो जाए, है ना, और अगर दूसरा एक हो रहा है तो पहला शून्य हो जाए, तो हाँ, जहाँ दोनों एक एक रहेंगे तो वहाँ गलत हो जाएगा।
बिल्कुल। हुँ। जी।
तो उनका ये फार्मूला जो है एक शून्य और शून्य एक वाला अच्छा है, है ना।
बहुत अच्छा, आपने बहुत अच्छी याद दिलाई इस चीज़ की।
हाँ, याद दिलाई हमारे साथियों ने कार्यक्रम में सुना भी ज़रूर होगा, लेकिन आज फिर से इसको दोहराने की बात आ गई।
हाँ। जी, लेकिन आपने याद दिलाई जी, बिल्कुल।
हाँ
और बुआ एक लिखते हैं संदेश में कि रिश्ता पति-पत्नी का दोनों अ, के परिवार अलग, माँ-बाप अलग, दोनों ने कभी एक-दूसरे को देखा नहीं लेकिन बंधन में बंध जाते हैं, तो सुख-दुख में एक-दूसरे के परस्पर पूरक होते हैं।
जी जी।
झगड़ते भी हैं, छोड़ने की धमकी भी देते हैं, लेकिन छोड़ते नहीं। फिर जैसा आचा आचार अचार पुराना होने पर स्वादिष्ट होता है, उसी तरह पति-पत्नी का रिश्ता पुराने होने पर स्वादिष्ट होता जाता है। फिर संसार बढ़ता है, सभी ज़िम्मेदारी पूरी करते हुए भी एक दूसरे पर आश्रित होते हैं, एक दूसरे के बगैर खालीपन महसूस करते हैं। भरोसा और समर्पण इस रिश्ते को मजबूत बनाते हैं। सब कुछ एक दूसरे को सौंपने के बाद ये सोचते हैं कि ये नहीं रही या ये नहीं रहे तो कैसे जिएंगे। बढ़ती उम्र में ना तो अहंकार रहता है, ना मनमुटाव, बस प्यार ही रह जाता है। और आगे ये लिखते हैं कि लेकिन साथी के बिछड़ने का दर्द असहनीय होता है। बिल्कुल सही।
देखो ऐसा है ना मंजरी बिटिया, ये तो इन्होंने बिल्कुल बहुत आदर्श स्थिति की बात की, लेकिन अक्सर ऐसा होता है कि तमाम उम्र गुजर जाती है और लोग अपने अहंकार में, मतलब कहते हैं ना कि रस्सी जल गई लेकिन ऐंठन नहीं गई, तो ऐसा भी होता है।
जी। हाँ। जी। जी।
ये उम्र के साथ सबका कम हो ये ज़रूरी नहीं है, इंतज़ार ज़रूर कर सकते हैं और ख़ुद ये समझना चाहिए कि कहीं ना कहीं एक बात और है कि, कि कहीं ये भी हमने सुना था कि जब आप किसी से भी नाराज़ हो, चाहे बच्चे से या फिर पति पत्नी की बात अगर हम कर रहे हैं, तो अगर आप नाराज़ हुए तो बस एक मिनट के लिए ये सोचिए कि अगर अभी इनको कुछ ऐसा हो जाए तो क्या हम करेंगे, क्या हम भाग के जाएंगे या हम ऐसे ही बैठे रहेंगे, है ना।
जी। हुँ। जी। बिल्कुल। हुँ, अगर ये सोच लेंगे तो बुआ फिर ऐसा होगा ही नहीं फिर।
तो क्योंकि ऐसी स्थिति की एक बार आप एक मिनट के लिए कल्पना कर लें कि कुछ भी हो जाएगा, कभी इनकी बीमारी का सुन लें या कुछ दुर्घटना सुन लेंगे, तो क्या हम इनके लिए बैठे रहेंगे या हम पूरा घर द्वार बेचने की स्थिति में आ जाएंगे और भाग के चले जाएंगे और अपनी जान देने को तैयार हो जाएंगे।
हाँ। जी। हुँ।
तो उस व्यक्ति के लिए आप जिसको झुकना शब्द तुम कह रही हो, उसके लिए झुकने के लिए तैयार रहिए और ये समझ लीजिए कि क्या इसके बगैर हमारी ज़िंदगी चल सकती है।
जी। तैयार है।
तो बस, है ना।
बिल्कुल नहीं चल सकती। ये ऐसा सोच लेंगे तो फिर तो बहुत ही अच्छी बात है बुआ।
तो ऐसे ही वैसे हमारे साथी बहुत अच्छा कह रहे हैं, सुबह साढ़े नौ बजे और रात को साढ़े नौ बजे ही हमारी पत्नी बताती हैं कार्यक्रम के समय, फनकार और छाया गीत के समय। तो मुझे इस समय थोड़ा सा झगड़ा हो जाता है क्योंकि <laughs> बाकी कार्यक्रम मैं नौकरी के समय सुनता हूँ, लेकिन यहाँ पे छोटा सा झगड़ा हो जाता है। तो भाई ये तो प्यारा वाला झगड़ा है, मनोरंजन वाला झगड़ा है, कोई बात नहीं, है ना।
हाँ। भई आप झगड़ा मत करें। जी, उम, बुआ जब छाया गीत के गाने बजें और वो ऐसा कहें और आपका झगड़ा करने का मूड हो जाए तो आप गा गीत गाने लगे, काम बताती हैं।
नहीं वो तो काम बताती है ना, नहीं उनको तो काम याद रहता है। हाँ तो भाई वो भी ज़रूरी है, लेकिन ठीक है थोड़ा सा आप बर्दाश्त कर रहे होंगे तभी सुन रहे हैं कार्यक्रम, अच्छी बात है।
जी। बिल्कुल। और एक लिखते हैं कि एक जन कहता है कि आज से तुम्हारा बिल, तुम्हारा पिन कोड नंबर मेरा हो गया, बस तुम मेरे लिए मुस्कुराना और मालपुआ बना देना।
हम्म हम्म।
पर दूसरी जन कहती हैं काम का स्ट्रेस इतना है कि मुस्कुराऊं कैसे? मालपुआ बना नहीं सकती हूँ अ, मालपुआ बना नहीं सकती हूँ, उसमें तेल और चीनी ज़्यादा रहता है, तुम्हें नहीं खाना चाहिए, होटल से मंगा कर खा लो। अब बताइए इसमें कौन सा पति पत्नी का एक दूसरे को समर्पित प्यार दिखता है?
<laughs> भाई ऐसा जो कहता है होटल से मंगवा को मंगवा कर खा लो, वो ये नहीं कह सकता कि इसमें तेल और चीनी ज़्यादा रहता है, क्योंकि होटल वाले में तो बहुत ही ज़्यादा रहता है, उसकी गुणवत्ता भी ख़राब रहती है।
हुँ। बिल्कुल।
खैर झलकता तो कहीं पर भी नहीं है पति पत्नी का, और कहीं कहीं बहुत झलकता है, लेकिन अंदर से कितनी अशांति है ये सब कोई नहीं जानता।
जी, बिल्कुल।
तो स्थिति ऐसी होनी चाहिए कि भले ही दूसरे को आप नज़र में चाहे आदर्श पति पत्नी हो ना हो, घर के अंदर अवश्य हों, खुश रहें, ताकि बच्चे जो हैं वो अच्छे जीवन जी सकें।
बिल्कुल।
माता पिता से रिश्ता एक टाइम बाद छूट जाता है, हमारे साथी लिख रहे हैं, भाई बहन का रिश्ता छूटता है, और पति पत्नी का रिश्ता तो मरते दम तक रहता है। दोनों सुख दुख के साथ ही एक दूसरे पर विश्वास करना, कभी भी विश्वासघात नहीं होना चाहिए। स्वभाव अलग भी रहता है, पर एक दूसरे की छोटी मोटी गलतियों को नज़रअंदाज करते रहें, तभी गाड़ी चलती है।
हुँ, और एक लिखते हैं कि पति-पत्नी के रिश्ते में प्यार, विश्वास, सम्मान व रोमांस के साथ दोस्ती की तरह अच्छी अंडरस्टैंडिंग होना भी ज़रूरी है। दोस्ती का रिश्ता बेहद ख़ास होता है। पति-पत्नी के बीच अगर दोस्ती का रिश्ता होता है तो दोनों को एक दूसरे को और अच्छे से जान पाएँगे, दोनों की अंडरस्टैंडिंग अच्छी होगी और इससे रिश्ते भी मजबूती में भी मजबूती भी आती है। अगर पति-पत्नी के बीच दोस्ती का रिश्ता होता है तो उनका जीवन और भी ज़्यादा खुशहाल हो सकता है।
बिल्कुल सही बात है। और एक बात और है कि जैसे कि हम बार बार कह रहे हैं ना कि अक्सर हम बच्चों को माफ़ कर देते हैं, अपने और रिश्तेदारों को माफ़ कर देते हैं उन्हीं गलतियों पर, उसी तरह की गलतियों पर। तब आप खुद आप मूल्यांकन करें कि अगर मेरे बेटे ने या बेटी ने या माँ ने या बहन ने ये किया होता तो मैं कैसे प्रतिक्रिया करती या मैं कैसा रिएक्ट करता, कैसे प्रतिक्रिया देता, क्या मैं इतना नाराज़ होता या इतनी देर तक मैं बैठा रहता या बैठी रहती, तो क्यों मैं इसके संग ऐसा।
जी।
क्योंकि होता क्या है कि हम बहुत हक अपना समझते हैं, हम समझते हैं कि ये मेरा सबसे नज़दीकी और अपना रिश्ता है, और शायद इसीलिए बहुत ज़्यादा हक जताने की वजह से पूरे हम पॉजिटिव हो जाते हैं और कहीं ना कहीं झगड़ा करते हैं और फिर रूठ के बैठ जाते हैं।
जी, हाँ। जी। <laughs> जैसे जी। हाँ। हाँ, उन्हें लगता है कि ये तो मेरी बात पूरी समझे, इनको तो समझना ही <laughs> और कभी-कभी नहीं समझते तो फिर वही हो जाता है।
इनको तो समझना चाहिए, बाकी दुनिया समझे नहीं समझे। बस भाई सबका अपना अपना दिमाग है, सबका लेवल है, तो इसलिए ये मान लें कि ये भी इस समय उन्हीं की तरह है, बच्चे की तरह है या हमारे भाई की तरह है, बंधु की तरह है, जो भी जिसकी बात आप जल्दी मान जाते हैं, जिसको जल्दी से मना लेते हैं, वो उस समय समझ कर कर लें तो शायद अच्छा हो जाएगा।
जी, सही बात है बुआ। हुँ। जी। हुँ, तो बुआ देखिए जी।
सबने भाई अपनी अपनी बातें कही हैं और कोई ये कह रहा है कि आ, मेरी पत्नी तो जब भी झगड़ा करती है सीधे यही धमकी मिलती है कि आपको छोड़कर चली जाएगी, लेकिन शाम तक खुद ही मान मान ही जाती है। तो चलिए अच्छी बात है, ये तो मतलब अब आपकी आदत पड़ गई होगी।
क्या बात है। <laughs> तो जान गए कि अभी कहेगी फिर नहीं जाएगी।
और जी, तो उनको भी अच्छा लगता होगा, ये भी कुछ मीठी सी तकरार जो है, हैं?
हुँ, हुँ। कहीं भारी तो नहीं पड़ जाता है? <laughs> कह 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 रही जाने को और जा ही नहीं रही। <laughs> कई बार ऐसी भी चीज़ें मज़े लेने के लिए ऐसे भी रिश्तों में बातें हो जाती हैं।
जी। और हमारे साथी ये भी लिख रहे हैं कि और ये बात बहुत सालों से हम सुन रहे हैं, वो किसी भी रिश्ते के लिए है, अकड़ जो है इसमें एक भी मात्रा नहीं है, लेकिन सब में कुछ कुछ थोड़ी थोड़ी मात्रा में ये रहती ही है।
जी। जी।
तो ये बात बिल्कुल सही है, तो इसको अगर हम शून्य कर लें तो बहुत अच्छा है, लेकिन बड़ा मुश्किल है फिर भी।
हुँ। बिल्कुल। हुँ, फिर भी सँभालना पड़ता है इस रिश्ते को, बड़ा प्यारा और नाज़ुक सा रिश्ता है, तो इसकी डोर को मज़बूती से पकड़ के रखना है दोनों को।
जी हाँ, और जो जी।
और हम चलते हैं बुआ चयापचय कैसे बढ़ाएँ, इसके बारे में बात करते हैं।
जी।
चयापचय जिसे हम मेटाबॉलिज्म के नाम से जानते हैं, कहते हैं, और ये शरीर में होने वाली एक रासायनिक प्रक्रिया कहलाती है जो कि हमारे शरीर को अ, काम करने की ऊर्जा देती है और जो जीवित रहने में भी मदद करती है। जो हमें जो हम भोजन खाते हैं उसके पोषक तत्वों को ऊर्जा में बदलने का काम मेटाबॉलिज्म ही करता है।
यानी पाचन जो करता है वही है, इसमें अपचय जो आता है वो इसलिए है कि उसके विघटन होता है ना, जैसे कि अगर जो संरचना है हमारी उसमें एंजाइम्स जो है उत्प्रेरक का काम करते हैं और कहीं ना कहीं से ये पूरा जो मेटाबॉलिज्म काम करता है, ये पाचन प्रक्रिया जो पूरी है उस होती है उसे हम चयापचय कहते हैं।
जी। जी। जी।
तो चयापचय जो है इसमें ध्यान इसलिए रखना ज़रूरी है कि जो भी हम खाते हैं, भाई जो भी हम जैसे सामान खरीदने गए और हमने सौ रुपये की कोई चीज़ ली और हमें पता अगर चलता कि इसमें से हमें सिर्फ पचास रुपये का ही सामान मिला, बाकी सब फालतू की चीज़ है, तो कितना ख़राब लगेगा।
हुँ। जी।
तो ऐसे ही शरीर में जब हम कोई भी चीज़ लेते हैं तो ज़ाहिर है इसलिए खाते हैं कि पूरा शरीर में वो लगे, जो भी उसमें पोषक तत्व हैं वो पूरा शरीर ग्रहण करे।
जी।
ताकत मिले।
हाँ ताकत मिले, ज़ाहिर है ग्रहण करेगा तो उससे ताकत मिलेगी। अलग अलग चीज़ों से अलग अलग चीज़ें मिलती हैं, किसी से मसल्स बनती हैं, किसी से ताकत मिलती है, किसी से ऊर्जा मिलती है, कोई हमारी इम्यूनिटी सिस्टम को बढ़ाता है, तो सब चीज़ ज़रूरी है।
जी।
जैसे हम बा, बाकी बात करते हैं पोषक तत्वों की, तो जो जो भी हम भोजन लेते हैं उसका सौ प्रतिशत हमें मिले, इसके लिए चाय चयापचय जो है वो सही रहना बहुत ज़रूरी है, यानी मेटाबॉलिज्म हमारा दुरुस्त रहना बहुत ज़रूरी है, है ना?
मिले। जी। बिल्कुल। और जो शरीर में होने वाले जो सारे क्रियाकलाप होते हैं, ये इसी पर ही चयापचय पर ही निर्भर करते हैं।
जी।
शरीर का सांस लेना हुआ, चाहे भोजन को जैसे आपने बात करी पचाने की बात है, रक्त संचार है और शरीर को संचालित करना है। इसके साथ साथ बुआ क्षतिग्रस्त ऊतकों और कोशिकाओं की मरम्मत के लिए भी ऊर्जा ये प्रदान करती है और हमारी सेहत कहना चाहिए एक तरीका राजा है मेटाबॉलिज्म।
हाँ, बिल्कुल।
और हम सभी को इसके बारे में समझना चाहिए कि इसको अगर हमारा कम हो रहा है तो इसको हमें कैसे बढ़ाना है, इसके बारे में।
हाँ, यानी कि अगर वही हमने कहा ना कि अगर हम पाचन शक्ति ही हमारी कमज़ोर रहेगी तो हम पोषक तत्व कैसे प्राप्त करेंगे और जो भी चीज़ें हम ले रहे हैं उनका प्रयोग कैसे करेंगे, या यूँ कहें कि सदुपयोग कैसे मिलेगा। तो इसके लिए बहुत सारी चीज़ें हैं, उसके बारे में हम बात करेंगे इस अंतराल के बाद। लेकिन बता दें कि पानी ज़्यादा पिएँ, कैलोरी की मात्रा जो है वो अपने आप धीरे धीरे आपकी कम हो जाएगी और चयापचय के बाद जो है वो हमें ऊर्जा मिलती है, कैलोरी मिलती है।
जी। बिल्कुल।
तो कैलोरी बहुत सारे लोग बर्न करना चाहते हैं, बहुत सारे लोगों को ज़रूरत होती है, सबकी अलग अलग ज़रूरतें होती हैं।
<laughs> जी।
वैसे भी कहते हैं ना खाना खाने के बाद हमारा मेटाबॉलिज्म रेट जो होता है वो बढ़ जाता है, क्योंकि उस समय ये चयापचय की एक प्रक्रिया चल रही होती है और वो उसका जो है बढ़ जाता है।
जी। हम्म। बढ़ जाता है। और कहते भी हैं ना बुआ कि खाना खाने के बाद आपने गर्म खाना खाना खाया है तो उसके मतलब तुरंत पानी नहीं पीना चाहिए।
नहीं, जैसा भी खाना खाएं, अगर आप ठंडा भी खा रहे हैं तो चूंकि शरीर पाचन की प्रक्रिया से गुजर रहा होता है तो सक्रिय होता है और एक तरीके से व्यायाम चल रहा होता है अंदर से, तो जाहिर है कि शरीर में गर्मी होती है, उस समय आपको नहीं नहाना चाहिए या इसीलिए पानी भी नहीं पीना चाहिए।
हाँ। बुआ जो हम लोग ये बात कर रहे थे ना, तो उसको चयापचय को, मेटाबॉलिज्म को बढ़ाने के लिए हमें वॉक करना चाहिए, टहलना चाहिए, दौड़ना है, व्यायाम करना है, योगा करना, इसके साथ साथ डांस आप कर सकते हैं, एरोबिक्स कर सकते हैं और जो और वेट वाली एक्सरसाइज हैं उनको करके भी हम अपने इस, इसको नियंत्रित कर सकते हैं, बढ़ा सकते हैं।
कर सकते हैं। यानी कि ज़ाहिर है कि हम बढ़ाना ही चाहते हैं और बढ़ाना इसलिए भी ज़रूरी है कि जैसे कि हम मांसपेशियां जैसे बनाना चाहते हैं, कुछ लोग जैसे अपना फिजिक बनाना चाहते हैं, तो ज़ाहिर है कि उसमें भी इनकी ज़रूरत पड़ती है।
जी। हम्म।
ऐसे ही वज़न घटाने के लिए भी आप में जो ये है चयापचय जो है वो सहायक होता है। तो दोनों ही तरह से लोगों को इसकी ज़रूरत होती है।
बिल्कुल।
तो इन सब चीज़ों का ख्याल रखें। और हम बाकी जो पोषक तत्वों की बात करते हैं तो भीगे बादाम है, प्रोटीन युक्त पदार्थ हैं, हरी सब्जियां हैं, ये सारी चीज़ें लेते रहें। और पाचन के लिए जैसे कि हमारे यहाँ हम लोग परंपरा भी रही है, अजवाइन खाना है, सौंफ खाना है, इन सब का भी सेवन अगर करते रहेंगे तो जाहिर है कि ये सक्रिय रहेगा, ये जो हमारी पूरी तंत्र है, है ना?
जी। हम्म। बिल्कुल। बिल्कुल, और अच्छी आप नींद लें और चाय, कैफीन जो चीज़ें होती है, कॉफ़ी वगैरह, इनसे थोड़ी सी ज़्यादा मत लें।
हाँ, दूर रहें, दूर से पी लें, सिप।
हाँ, <laughs> नहीं दूर से कैसे पिएँगे? पीना तो पास से ही पड़ेगा लेकिन भाई दो कप ले लें तीन ले लें इससे ज़्यादा नहीं करें।
जी। हाँ, कम कर दें कम करें और जैसे कि जैसे जैसे उम्र बढ़ती है तो हमारे साथी भी जानते हैं, हम बराबर इस पर चर्चा भी करते हैं कि रेशेदार चीज़ें तो शुरू से खाएँ, लेकिन ज़्यादा उम्र बढ़ जाए तो चूँकि हमारी ये जो मेटाबॉलिज्म है थोड़ा सा कमज़ोर होने लगता है, तो उसमें रेशेदार जो चीज़ें हैं वो पाचन में सहायक होती हैं, तो उनका भरपूर सेवन करें, है ना?
जी। जी जी जी। हम्म। बिल्कुल बिल्कुल सर करें और अंकुरित अनाज हैं और जो बहुत सारे मोटे अनाज होते हैं जिन्हें मिलेट्स कहते हैं वो चीज़ें शामिल करें अपने भोजन में और देसी घी ज़रूर खाएँ जो आंतों को चिकनाहट देता है आपके सिस्टम को ठीक रखता है और इस तरह से मतलब आप अपने आप को ध्यान दे सकते हैं।
जी। हाँ। बिल्कुल। बिल्कुल। दे सकें और दे दें ही, हम लोग बराबर बात भी करते हैं जैसे सलाद खाएँ, प्रतिदिन एक दो चीज़ तो ऐसी खाएँ जो कच्ची खाएँ, जो पकी ना हो, यानी कि उसका हमने प्रक्रिया ना की हो, उनको ज़रूर लें।
जी। हम्म। जी।
योग आदि करें और ज़ाहिर है बाकी जैसे तुमने कहा टहलना आदि करें।
हम्म।
लेकिन एक बात और है कि इसके लिए हम जो इंतज़ार करते हैं कि चालीस के हो जाएंगे उसके बाद ये सब करेंगे, तो आदत आपको शुरू से डालनी होगी।
जी।
हाँ, उस समय आप ज़्यादा आपको जिम्मेदारी से बहुत सजग होकर करना पड़ेगा, लेकिन आप ये सोचिए कि आप पचास के हो गए अचानक आप टहलने की और इन सब चीज़ों की आदत डाल लेंगे तो ऐसा नहीं है।
बिल्कुल बिल्कुल। हम्म।
आदत आपको शुरू से डालनी होगी, जैसे कि हमारे साथियों की आदत है कि कार्यक्रम के बीच में गीत सुनते हैं तो भाई उनकी आदत है तो हम भी उसका सम्मान करते हैं।
जी। हम्म, तो बुआ अब कथा सुधा कहाँ?
जी का बिल्कुल समय हो गया है, कोई दुख ना हो तो बकरी खरीद लो, तो देखते हैं कैसे ये खरीदते हैं और फिर क्या होता है।
जी। हम्म।
कथा सुधा भाव भरी कहानियों का सागर, जिसकी लहरें कभी मुस्कुराहट सजाएंगी तो कभी आंखें नम कर जाएंगी। सामाजिक सरोकार से लेकर परिवार तक की होंगी बातें, कुछ मनोरंजन होगा तो कुछ सीख भी मिल जाएगी। हर बार नई अनसुनी कहानी की अलग अंदाज में होगी बयानी। कहानी की मौलिकता बनाए रखते हुए श्रोताओं के लिए कार्यक्रम रोचक और सुगम हो, इसलिए कहानी में थोड़े बहुत बदलाव किए गए हैं। आशा है आपको कथा सुधा में डूबना अच्छा लगेगा।
कथा सुधा में आइए सुनते हैं मुंशी प्रेमचंद की कहानी, कोई दुख ना हो तो बकरी खरीद लो। पिछले भाग में आपने सुना।
उन दिनों दूध की तकलीफ थी। आखिर एक दिन एक दोस्त से मैंने कहा, भाई आओ साझे में एक गाय ले लें, तुम्हें भी दूध का आराम होगा, मुझे भी। दूध आने लगा, रोज रोज की झंझट से मुक्ति मिली। तीसरे महीने चड्ढा का तबादला हो गया। मैं अकेले गाय न रख सकता था। गाय आधे दामों बेच दी गई। आखिर ये सलाह हुई कि एक बकरी रख ली जाए, लेकिन एक ही हफ्ते में दूध की मात्रा कम होने लगी। पंडित जी से हाल कहा तो उन्होंने कहा,
देहात की बकरी है, यहाँ बंधे बंधे दूध कम हो जाए तो ताज्जुब नहीं। इसे जरा टहला दिया कीजिए।
लेकिन शहर में बकरी को टहलाए कौन और कहाँ? इसलिए ये तय हुआ कि बाहर कहीं मकान लिया जाए। झटपट मकान बदला, एक काछी से तय कर लिया कि रोजाना बकरी के लिए कुछ हरियाली जाया करे। मगर इतनी कोशिश करने पर भी दूध की मात्रा में कुछ खास बढ़त नहीं हुई। मेरे खिदमतगार को बकरी लेकर बाग में जाना बुरा मालूम होता था। दूसरे दिन मैं दफ्तर से जरा जल्द चला आया और चटपट बकरी को लेकर बाग में जा पहुँचा। ये ख्याल आया, अगर सूखी पत्तियाँ खाने से दूध की मात्रा बढ़ गई तो यकीनन हरी पत्तियाँ खिलाई जाएँ तो इससे कहीं बेहतर नतीजा निकले। और शाम को बकरी को साथ लेकर पत्तियाँ तोड़ने लगा। अचानक काछी एक तरफ से आ निकला
आपके हाथ में ये लग्गा अच्छा नहीं लगता। लाइए, मैं काट देता हूँ।
और देखते देखते हरी पत्तियों का ढेर लगा दिया। उसने थोड़ी सी पत्तियाँ बगल में उठा ली और बोला,
चलिए, मैं रख देता हूँ।
मैंने बरामदे में पत्तियाँ रखवा ली। उसी पेड़ के नीचे उसकी चौगुनी पत्तियाँ पड़ी हुई थी। काछी ने उनका एक गट्ठा बनाया और सर पर लाद कर चला गया।
आइए सुनते हैं इस कहानी का दूसरा और अंतिम भाग।
दूसरे दिन बकरी को बाग में ले जाना मेरे लिए कठिन हो गया। काछी फिर देखेगा और न जाने क्या क्या फिक्रे चुस्त करेगा। उसकी नजरों में गिर जाना मुँह से कालिख लगाने से कम शर्मनाक न था। हमारे सम्मान और प्रतिष्ठा की जो कसौटी लोगों ने बना रखी है, हमको उसका आदर करना पड़ेगा। नक्कू बनकर रहे तो क्या रहे, लेकिन बकरी इतनी आसानी से अपनी निर्द्वंद्व आजाद चहलकदमी से हाथ न खींचना चाहती थी, जिसे उसने अपनी साधारण दिनचर्या समझना शुरू कर दिया था। शाम होते ही उसने जोर शोर से प्रतिवाद का स्वर उठाया कि घर में बैठना मुश्किल हो गया। गिटगिरीदार मेमे का निरंतर स्वर आ आकर कान के पर्दे को शक्त विक्षत करने लगा। कहाँ भाग जाऊँ? बीवी ने उसे गालियाँ देना शुरू कर दिया। मैंने गुस्से में आकर कई डंडे रसीद किए।
मगर उसे सत्याग्रह स्थगित न करना था, न किया। बड़े संकट में जान थी, आखिर मजबूर हो गया। अपने किए का क्या इलाज? आठ बजे रात, जाड़ों के दिन, घर से बाहर मुँह निकालना मुश्किल और मैं बकरी को बाग में टहला रहा था और अपनी किस्मत को कोस रहा था। अंधेरे में पाँव रखते मेरी रूह कांपती है। एक बार मेरे सामने से एक सांप निकल गया था। अगर उसके ऊपर पैर पड़ जाता तो ज़रूर काट लेता। तब से मैं अंधेरे में कभी ना निकलता था। मगर आज इस बकरी के कारण मुझे इस खतरे का भी सामना करना पड़ा। जरा भी हवा चलती और पत्ते खड़कते तो मेरी आँखें ठिठुर जाती और पिंडलियाँ कांपने लगती। शायद उस जन्म में मैं बकरी रहा होऊँगा और ये बकरी मेरी मालकिन रही होगी। उसी का प्रायश्चित इस ज़िंदगी में भोग रहा था। बुरा हो उस पंडित का जिसने ये बला मेरे सिर मढ़ी। गिरस्ती भी जंजाल है। बच्चा ना होता तो क्यों इस मूजी जानवर की इतनी खुशामद करनी पड़ती? और ये बच्चा बड़ा हो जाएगा तो बात न सुनेगा। कहेगा, आपने मेरे लिए क्या किया है? कौन सी जायदाद छोड़ी है? ये सजा भुगत कर नौ बजे रात को लौटा। अगर रात को बकरी मर जाती तो मुझे जरा भी दुख ना होता। दूसरे दिन सुबह से ही मुझे ये फ़िक्र सवार हुई कि किसी तरह रात की बेगार से छुट्टी मिले। आज दफ्तर में छुट्टी थी। मैंने एक लंबी रस्सी मंगवाई और शाम को बकरी के गले में रस्सी डाल एक पेड़ की जड़ से बांधकर सो गया। अब चरे जितना चाहे, अब चिराग जलते जलते खोल लाऊँगा। छुट्टी थी ही, शाम को सिनेमा देखने की ठहरी। एक अच्छा सा खेल आया हुआ था। नौकर को भी साथ लिया, वरना बच्चे को कौन संभालता। जब नौ बजे रात को घर लौटे और मैं लालटेन लेकर बकरी लेने गया तो क्या देखता हूँ कि उसने रस्सी को दो तीन पेड़ों से लपेटकर ऐसा उलझा डाला है कि सुलझाना मुश्किल है। इतनी रस्सी भी न बची थी कि वो एक कदम भी चल सकती। लाहौल विला कुवत, जी में आया कि कमबख्त को यहीं छोड़ दूँ। मरती है तो मर जाए। अब इतनी रात को लालटेन की रोशनी में रस्सी सुलझाने बैठे। लेकिन दिल ना माना। पहले उसकी गर्दन से रस्सी खोली, फिर उसकी पेंच दर पेंच ऐठन उसे छुड़ाया। एक घंटा लग गया। मारे सर्दी के हाथ ठिठुरे जाते थे और जी जल रहा था वो अलग। ये तरकीब और भी तकलीफ़ दे साबित हुई। अब क्या करूँ? अक्ल काम ना करती थी। दूध का ख्याल ना होता तो किसी को मुफ़्त में दे देता। शाम होते ही चुड़ैल अपनी चीख पुकार शुरू कर देगी और घर में रहना मुश्किल हो जाएगा। और आवाज़ भी कितनी कर्कश और मनहूस होती है। शास्त्रों में लिखा भी है, जितनी दूर उसकी आवाज़ जाती है, उतनी दूर देवता नहीं आते। स्वर्ग की बसने वाली हस्तियाँ जो अप्सराओं के गाने सुनने की आदि है, उसकी कर्कश आवाज़ से नफरत करे तो क्या ताज्जुब। मुझ पर उसकी कर्णकटु पुकारों का ऐसा आतंक सवार था कि दूसरे दिन दफ्तर से आते ही मैं घर से निकल भागा। लेकिन एक मील निकल जाने पर भी ऐसा लग रहा था कि उसकी आवाज़ मेरा पीछा किए चली आती है। अपने इस चिड़चिड़ेपन पर शर्म भी आ रही थी, जिसे एक बकरी रखने की भी सामर्थ्य ना हो, वो इतना नाजुक दिमाग क्यों बने? और फिर तुम सारी रात तो घर से बाहर रहोगे नहीं, आठ बजे पहुंचोगे तो क्या वो गीत तुम्हारा स्वागत न करेगा? सहसा एक नीची शाखों वाला पेड़ देखकर मुझे बरबस उस पर चढ़ने की इच्छा हुई। सपाट तनों पर चढ़ना मुश्किल होता है, यहाँ तो छह सात फुट की ऊंचाई पर शाखें फूट गई थी। हरी हरी पत्तियों से पेड़ लदा खड़ा था और पेड़ भी था गूलर का, जिसकी पत्तियों से बकरियों को खास प्रेम है। मैं इधर तीस साल से किसी रुख पर नहीं चढ़ा। वो आदत जाती रही, इसलिए आसान चढ़ाई के बावजूद मेरे पाँव काँप रहे थे। पर मैंने हिम्मत नहीं हारी और पत्तियाँ तोड़ तोड़ कर नीचे गिराने लगा। यहाँ अकेले में कौन मुझे देखता कि मैं पत्तियाँ तोड़ रहा हूँ। अभी अंधेरा हुआ जाता है, पत्तियों का एक गट्ठा बगल में दबाऊँगा और घर जा पहुंचूँगा। मगर इतने पर भी बकरी ने कुछ ची चपड़ की तो उसकी तो शामत ही आ जाएगी। अभी मैं ऊपर ही था कि बकरियों और भेड़ों का एक गोल न जाने किधर से आ निकला और पत्तियों पर पिल पड़ा। मैं ऊपर से चीख रहा था, मगर कौन सुनता? चरवाहे का कहीं पता नहीं।
कहीं दुबक रहा होगा, देख लिया जाऊँगा तो गालियाँ पड़ेगी। झल्लाकर नीचे उतरने लगा। एक एक पल में पत्तियाँ गायब होती जाती थी। उतरकर एक एक की टांग तोड़ूँगा। यकायक पाँव फिसला और मैं दस फीट की ऊंचाई से नीचे आ गिरा। कमर में ऐसी चोट आई कि पाँच मिनट तक आँखों तले अंधेरा छा गया। खैरियत हुई कि और ऊपर से नहीं गिरा, नहीं तो यहीं शहीद हो जाता। बारे में मेरे गिरने के धमाके से बकरियाँ भागी और थोड़ी सी पत्तियाँ बच रही। जब जरा होश ठिकाने हुए तो मैंने उन पत्तियों को जमा करके एक गट्ठा बनाया और मजदूरों की तरह उसे कंधे पर रखकर शर्म की तरह छिपाए घर चला। रास्ते में कोई दुर्घटना नहीं हुई। जब मकान कोई चार फलांग रह गया और मैंने कदम तेज किए कि कहीं कोई देख ना ले तो वो काछी सामने से आता दिखाई दिया। कुछ ना पूछो, उस वक्त मेरी क्या हालत हुई। रास्ते के दोनों तरफ़ खेतों की ऊँची मेड़े थी, जिनके ऊपर नागफनी निकलेगा और भगवान जाने क्या सितम ढाए। कहीं मुड़ने का रास्ता नहीं, सिर झुकाकर इस तरह निकल जाना चाहता था कि कोई मजदूर है। तले की सांस तले थी, ऊपर की ऊपर, जैसे वो काछी कोई खूंखार शेर हो। बार बार ईश्वर को याद कर रहा था कि हे भगवान, तू ही आफत के मारे हुओं का मददगार है, इस मरदूत की जबान बंद कर दे। एक क्षण के लिए उसकी आँखों की रोशनी गायब कर दे। हाँ, वो यंत्रणा का क्षण जब मैं उसके बराबर एक गज के फासले से निकला, एक एक कदम तलवार की धार पर पड़ रहा था। शैतानी आवाज़ कानों में आई।
कौन? कौन है? कौन है रे? रे कहाँ से पत्तियाँ तोड़े लाता है? कौन है?
मुझे मालूम हुआ नीचे से ज़मीन निकल गई और मैं उसके गहरे पेट में जा पहुँचा हूँ। रोए बर्छियाँ बने हुए थे, दिमाग में उबाल सा आ रहा था, शरीर को लकवा सा मार गया, जवाब देने का होश न रहा। तेज़ी से दो तीन कदम आगे बढ़ गया, मगर वो ऐच्छिक क्रिया न थी, प्राण रक्षा की सहज क्रिया थी कि एक जालिम हाथ गट्ठे पर पड़ा और गट्ठा नीचे गिर पड़ा। फिर मुझे याद नहीं क्या हुआ। मुझे जब होश आया तो मैं अपने दरवाजे पर पसीने से तर खड़ा था।
जैसे गोया मिर्गी के दौरे के बाद उठाऊं। इस बीच मेरी आत्मा पर उपचेतना का आधिपत्य था और बकरी की वो घृणित आवाज़, वो कर्कश आवाज़, वो हिम्मत तोड़ने वाली आवाज़, वो दुनिया की सारी मुसीबतों का खुलसा, वो दुनिया की सारी लानतों की रूह कानों में चुभी जा रही थी। बीवी ने पूछा,
आज कहाँ चले गए थे? इस चुड़ैल को जरा बाग भी ना ले गए। जीना मुहाल किए देती है ये। घर से निकलकर कहीं चली जाऊँ ऐसा लगता है।
मैंने इत्मीनान दिलाया, भगवान आज चिल्ला लेने दो, कल सबसे पहला काम ये करूँगा कि इसे घर से निकाल कर बाहर करूँगा, चाहे कसाई को क्यों ना देना पड़े। अरे और लोग न जाने कैसे बकरियाँ पालते हैं।
बकरी पालने के लिए कुत्ते का दिमाग चाहिए।
सुबह को बिस्तर से उठकर इसी फिक्र में बैठा था कि इस काली बला से क्यों कर मुक्ति मिले कि सहसा एक गडरिया बकरियों का एक गल्ला चराते हुए आ निकला। मैंने उसे पुकारा और उससे अपनी बकरी चराने की बात कही। गडरिया राजी हो गया, यही उसका काम था। मैंने पूछा, क्या लोगे?
हुजूर, आठ आने बकरी मिलते हैं।
मैं मैं एक रुपया दूँगा, लेकिन बकरी कभी मेरे सामने ना आवे। गडरिया हैरत में पड़ गया।
मरकही है क्या बाबूजी?
अरे नहीं नहीं, बहुत सीधी है, बहुत सीधी है, बकरी क्या मारेगी, लेकिन मैं इसकी सूरत नहीं देखना चाहता।
अभी तो दूध देती है।
हाँ, सेर सवा सेर दूध देती है।
दूध आपके घर पहुँच जाया करेगा बाबूजी।
तुम्हारी मेहरबानी।
कल से दूध पहुँचा दिया करूँगा बाबूजी।
जिस वक्त बकरी घर से निकली, मुझे ऐसा मालूम हुआ मेरे घर का पाप निकला जा रहा है। बकरी भी खुश थी, गोया कैद से छूटी है। गडरिये ने उसी वक्त दूध निकाला और घर में रखकर बकरी को लिए चला गया। ऐसा ग्राहक उसे जिंदगी में शायद पहली ही बार मिला होगा। एक हफ्ते तक दूध थोड़ा बहुत आता रहा, फिर उसकी मात्रा कम होने लगी, यहाँ तक कि एक महीना खत्म होते होते दूध बिल्कुल बंद हो गया। मालूम हुआ बकरी गाभिन हो गई है। मैंने जरा भी ऐतराज न किया। काची के पास गाय थी, उससे दूध लेने लगा। मेरा नौकर खुद जाकर दूह लाता था। कई महीने गुजर गए। गडरिया महीने में एक बार आकर अपना रुपया ले जाता। मैंने कभी उससे फिर बकरी का जिक्र न किया। उसके ख्याल से ही मेरी आत्मा कांप जाती थी। गडरिये को अगर चेहरे का भाव पढ़ने की कला आती तो वो बड़ी आसानी से अपनी सेवा का पुरस्कार दुगना कर सकता था।
एक दिन दरवाजे पर बैठा हुआ था कि गडरिया अपनी बकरियों का गल्ला लिए आ निकला। मैं उसका रुपया लेने अंदर गया कि क्या देखता हूँ कि मेरी बकरी दो बच्चों के साथ मकान में आ पहुँची। वो पहले सीधी उसी जगह गई जहाँ बंधा करती थी, फिर वहाँ से आँगन में आई और शायद परिचय दिलाने के लिए मेरी बीवी की तरफ़ ताकने लगी। उसने दौड़कर एक बच्चे को गोद में ले लिया और कोठरी में जाकर महीनों का जमा चोकर निकाल लाई और ऐसी मोहब्बत से बकरी को खिलाने लगी जैसे बहुत दिनों की बिछुड़ी हुई सहेली आ गई हो। न वो पुरानी कटुता थी, न वो मनमुटाव। कभी बच्चे को चुमकारती, कभी बकरी को सहलाती थी और बकरी डाक गाड़ी की रफ्तार से चोकर उड़ा रही थी। तब मुझसे बोली,
अरे वाह, अरे कितने खूबसूरत बच्चे हैं।
हाँ, बहुत खूबसूरत।
जी चाहता है इनमें से एक ले लूँ, पाल लूँ।
तबीयत नहीं भरी अभी तक।
तुम तो बड़े निर्मोही हो।
चोकर खत्म हो गया, बकरी इत्मीनान से विदा हो गई। दोनों बच्चे भी उसके पीछे पीछे फुदकते चले गए। देवी जी आँख में आँसू भरे ये तमाशा देखती रही। गडरिया ने चिलम भरी और घर से आग मांगने आया। चलते वक्त बोला,
कल से दूध पहुँचा दिया करूँगा बाबूजी।
देवी जी ने कहा,
और दोनों बच्चे क्या पिएँगे?
और मुझे रात को वो मर्मांतक घटना याद आ गई। मैंने कहा, दूध लाओ या न लाओ, तुम्हारी खुशी, लेकिन बकरी को इधर ना लाना। उस दिन से न वो गडरिया नज़र आया, न वो बकरी, और न मैंने पता लगाने की कोशिश की। लेकिन देवी जी उसके बच्चों को याद करके कभी-कभी आँसू बहाकर रोती है।
अभी आप सुन रहे थे मुंशी प्रेमचंद की कहानी कोई दुख ना हो तो बकरी खरीद लो का दूसरा और अंतिम भाग। पात्र परिचय इस प्रकार है। सूत्रधार जी श्याम, बीवी ममता सिंह, पंडित जी दीपक केसावलेकर, काछी जयंत पात्रिकर, काछी की बीवी चंचल वर्मा, नौकर दीपक केसावलेकर, गड़रिया राजेश झा, प्रस्तुति अनुश्री पाठक, परिकल्पना एवं निर्देशन Renu Chaturvedi.
हम्म, तो बुआ कथा सुधा की कहानी सभी को बहुत पसंद आई होगी, है ना?
ऐसा मानते हैं ना?
हम्म, नहीं ऐसा लिखते भी है ना <laughs> उनको कहानी अच्छी लगती है।
लिखते भी हैं।
कहानी देखिए सभी को सुनना बहुत अच्छा लगता है, है ना बुआ?
हाँ, बिल्कुल सही बात है और ऐसी कहानी वाक़ई बहुत मज़ेदार कहानी थी ये मुंशी प्रेमचंद की कहानी हमने सुनी। ये आखिरी भाग था ना इसका?
जी, अंतिम भाग था इसका।
हम्म।
और देखिए अब समय भी हो चला कि हम भी यहाँ से विदा ले लेते हैं।
विदा लें। लेकिन भाई हमारे साथी जो हम लोगों ने बातें की हैं उन सबका बराबर ख्याल रखेंगे और मौसम के हिसाब से रहेंगे और जो मौसम कह रहा है उसकी कहना चाहिए पूरा सम्मान करेंगे और हम भी समय का सम्मान करते हैं और लेते हैं विदा।
जी। पूरा। जी, सभी को Manjari Verma और नमस्कार।
बुआ का नमस्कार।